आज हम करने जा रहे हैं एक इंस्टेंट पनीर बटर मसाला की रेसिपी जो बनेगी टोटल 20 मिनिट में कैसे जानने के लिए देखे रेसिपी टोटल आको लगेंगे 20 से 25 मिनिट बनाने में बहुत ही आसान यह देखे मैंने लिए हैं दो प्यास जितना प्यास उससे दो गुना टमाटर यह हैं चार टमाटर साथ में मैं डालूँगी एक चमच खस-खस, आठ से दस बदाम, आठ से दस काजू, छे से साथ कलिया लस्सन की, दो हरी मिर्च, एक इंच अधरक का टुकड़ा, दो मोटी वाली लाल मिर्चे और साथ में डालेंगे धनिये की जड़ और डंठल जिसमें होता है अमेजिंग फ्लेवर, इसमें मैं डालूँगी आधा कप पानी, एक चमच मगज, आधा कप दूद, दो टुकड़े मक्षन के, एक चमच नमक, तीन चुथाई चमच देगी मिर्च, फ्लेम आन कीजिए, अच्छे से मिक्स कीजये सब को और इसे हम देँगे दो विसल, चलिए आप इसको लगाते हैं, दो विसल, ये पनीर बटर मसाला, विसन तयार ये, आप इसको हम ठंडा करेंगे और blender में फीस लेंगे पनीर बटर मसाला के लिए हम लेंगे दो चमच तेल, एक चमच मक्षन अब इसमें हम डालेंगे एक चमच धनिया पाउडर आदा चमच जीरा पाउडर वन फोट स्पून लमक आदा चमच रेड चली पाउडर अब इसमें हम एड करेंगे थोड़ा सा पानी कि हमारे मसाले जले लहीं और अच्छे से बनके तयार हो जाएं अब मैं इसमें एड करूँगी भूनी वी कसूरी मेती भूनी वी कसूरी मेती का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है ये रही हमारी ग्रेवी ये देखिए हमने ग्रेवी पीस ली है कितने बढ़िया स्मूथ ग्रेवी बनके तयार है अब हम इसको एड करेंगे मसाले अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मक्चीनी इसको अच्छे से मिक्स कीजिए बहुत ही क्विक इजी रेसिपी है अब इसमें घर में कोई आरा और कैसा बनाए फैंसी भी हो और फॉर्मल सा भी दिखे ये बहुत ही इंट्रस्टिंग रेसिपी है या प्यूरी बना के फ्रिज में भी रख सकते है तीन से चार देन चल जाएगी अब इसको हम धकन देंगे और दस मिनट तक पकाएंगे तो अमेजिंग देखे इस फ्लेम को स्लो कीजिए नहीं तो छिट्टे आएंगे आप पर अब इसमें हम अट करेंगे पनीर पनीर को अगर सॉफ्ट रखना है तो इसको गरम पानी में एक बार भी गोईए और फिर आड कीजिए यह कितना सॉफ्ट एंग जूसी होगा पनीर देखे बनिया ना बढ़िया पनीर बटर मसाला इसको एक बर हम ढखेंगे और तीन से चार मिनट तक पकने देंगे चलिए चेक करते हैं वाँ देखें क्या बढ़िया कलर आया है अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच क्रीम के दो हरी मिर्चे स्लिट कीवी थोड़ा सा हरा धनिया एक चम्मच मक्षन यह है होम स्टाइल जो एक हाउस वाइफ अपने घर कहते हैं एक रेसिपी इजा अगर आप कोई दिश अच्छी लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए कैसी लगी कोई भी क्वेरी है तो मुझे मेसेज कीजिए मेरे इंस्टाग्राम हैंडल प्रियांका अंडर्सकॉर भाटिया जरूर बनाएगा बहुत ही टेस्टी है जयाएग याफ गंडर्सक्राइब कीजिए झाल मुझे जरूर झाल मुझे एंडर्सक्राइब कीजिए।